मिठाई की दुकान पे जाओ तो बूंदी के लड़ू पे नजर पड़ जाए तो मन करता है कि बस बूंदी के लड़ू अभी खा ले हम तो आज मैं आपको बहुत जल्दी से घर पे बना के बुंदी के लड़ू बताने वाले हूँ कि कितनी इजली आप घर पे बुंदी के लड़ू बना सकते हैं तो यहाँ पे हम सबसे पहले ले लेंगे बेसन basin को हमने यहां पे च्छान लेना है basin को हम अच्छ से च्छान लेंगे और अब हम थोड़ा थोड़ा करके पानी एड्ट करेंगे और इसकी एक fiberte Mash nàyपा Keoshi मtuber 6 यहां पोलन तो इसकी कितनी पतल रखना है राफ यहां पनाँ the आप तो यहां पर देखिए इस तरह से मैंने इसको बनाया है और कंसिस्टेंसी आप चेक कर सकते हैं इस तरह से फ्लोइंग कंसिस्टेंसी होनी चाहिए चलिए अभी हमारा जो बैटर है उसको हमने रेस्ट करने छोड़ दिया है दस मिनट के लिए और यहां पर मैंने कडाई में त तो ज्ञारे से अगर आप बूंदी बनाओगी तो बूंदी बहुत ज़दा अच्छी बनती है एकदम छोटे छोटे से जैसे दाने होते हैं मोतियों की तरह पूरी बूंदी बनती है तो अगर आपके पास ज्ञारा नहीं है तो मैं आपको दूसरे तरीका भी बताऊंगी यहाँ पर देखिए जारे को इस तरह से हमने हाथों के ओपर टैप करते जाना है और यह पूरे दाने जो है यह निकलके गडाई में गिरते जाएंगे अब यह अच्छे से इनको हम फ्राई करेंगे अब यहाँ पर इनको जैसे ही फ्राई हो जाएंगे तो इनको निकालने के बाड़ा सी छाने टाइप वोनी जाई है जो एक युवारी में यह सब को निकाल दे नए तो क्या होता है कि जैसे आप पेहले वाले निकालोगे और पीछे वाले ना थोड़े थोड़े से जल जाते जैसे मेरे थोड़ा सा लास्ट में थोड़े से डार्क हो गए थे ये स्टार्टिंग में देखिए एकदम से पीला पीला सा रंग है न तो अगर जादा देर ये तेल में रहेंगे तो थोड़े से डार्क हो जा तो आपके घर पे जो पूरी वेग्राती है जैसी जिससे मैं निकाल रही हूं तो ऐसे वाली में भी आप डालके तो इसको बीच में बुंदी गिरा सकते हैं तो इससे क्या होगा कि मोटी मोटी बूंदी गिरेगी तो उसको आप अच्छे से फ्राइ कर लीजिए और बाद में इस बूंदी को ग्राइंड कर लेंगे जा तो आप झारे से पूरा मोती मोती वाली बुंदी बना लीजीए और उसको बाद में ग्राइंड करके फिर उसको आप जो है उसके लड़ो बना लीजीए तो दोनों तरह से बूंदी के लड़ू जो है बहुत अच्छे से बनते हैं तो यहां पर जितना भी मेरे पास है यह सारा बेसन में इसकी बूंदी बना दूँगी अब यह देखिए यहां पर फर्क देखिए जो मैंने पहले निकाला है थोड़ा सा बेसन सक्त था इसमें मैंन कौन में भरके फिर उसको गिरा दीजिए इस तरह से तेल में तो वह थोड़ा हलका मोटा रहेगा अब यहां पर मैंने दो कप चीनी और डेड़ कप जो है पानी डाल दिया है पतीली में और अब मैं यह देखिए यहां पर जो हमारी मोटी मोटी वाली बूंदी थी उसको मे यहां पर ग्राइंड करने जा रही हूं तो यह हम सारी ग्राइंड कर लेंगे और यहां पर देखिए चाशनी में मैं थोड़ा सा कलर डाल रहे हूं और साथ में ही यहां इलाइची डाल देंगे तीन चार पीस के और हमारा जो यह चाशनी है इसको थोड़ी देर और बॉयल इसमें हमें कोई तार नहीं बनाना होता है कुछ नहीं करना है बस जस्ट हमको एक थोड़ी सी गाड़ी चाशनी बनानी है अब उसके बाद यहां पर देखिए यह जो दाने दाने वाली बूंदी है सबसे पहले इसको डाल दिया में अगर आप यह नहीं बना सकते हैं आप बूंदी के बीच में मिक्स हो जाएगी और बूंदी जो है पूरी चाशनी को पी लेगी अच्छे से तो इस तरह से इसको रेस्ट करने छोड़ देंगे और रेस्ट करने के बद आप देखिए यह जो हमारा मिक्स्चर है कितने अच्छे से सकत हो गया है अब हम इसके बानते जाएंगे तो अब इसी तरह से हमने सारे लड़ू बानने हैं बहुत ही इजी है बस बूंदी बनाना थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता है अगर जारा है तो भी वह अराम से बन जाएंगे अगर जारा नहीं है तो भी आप लिफाफे की हल्प से कोन की हल्प से जा फि जो पूरी वेगला तल्ले वाली उसकी हल्प से भी आप बना सकते हैं तो इसी तरह से यहां पर अगर आप चाहें तो तर्बूज के बीज या फिर और भी कोई ड्राइफ्रूट्स पर गड़ा मिक्स कर सकते हैं बट बूंदी के लड़ू थोड़े सिंपल सिंपल में ही जाद कर देना फ्रेंड्स